आतंकी अपने मनसूवों से बाज नहीं आ रहे, लगातार सेना पर हमले बढ़ते ही जा रहे हैं दक्षन गश्मीर के अनंतनाग जिले के बिज बेहरा में मंगलवार को आतंकियों ने CRPF की टुकड़ी पर ग्रेनेड हमला कर दिया, ग्रेनेड के साथ ही CRPF के जवानों पर गोलियां भी बरसाई गई ग्रेनेड नहीं फटा लेकिन गोली बारी में एक जवान शहीद हो गया रिपोर्ट के मताबिक संदिद आतंकियों ने CRPF की टुकड़ी पर फाइरिंग कर दी इसका जवानों ने भी करारा जवाब दिया, लेकिन इस कारवाई में शिवलाल यादव नाम का एक जवान गनभीर रूप से घायल हो गया जखमी जवान को तुरंध ही बिजबेहरा की S.D. अस्पताल में लेकर जाया गया हाला की हालत गनभीर देखकर बिजबेहरा के डॉक्टरों ने जवान को अनंतनाग GMC इचले जाने को कहा अनंतनाग में जवान को विशेश इलाज के लिए भेज दिया गया वहाँ GMC अनंतनाग के डॉक्टर ने जखमी जवान को मृद खोशित कर दिया डॉक्टर ने बताया कि जवान की शरीर में कई गोलियों के जखम थे और सीने में भी गोलिया लगी थी फिलाल सुरक्षा बलो ने पूरे इलाके को घेर लिया है और सर्च ओप्रेशन चलाया जा रहा है बता दें कि शहीद जवान शिवलाल ने ताम 36 गड के कूंडा गाउं के निवासी थे और जम्मू कश्मीर में 160 वी बटालियन में पदस्त थे आज शहीद शिवलाल का पार्थिफ शरीर रायपुर लाया जाएगा और उनके पैत्रिक गाउं में उनका अंतम सस्कार किया जाएगा न्यूस टेस्ट फिसी बटाब से उनके पुरीर सनिक भाउप